लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण में कल 60 प्रतिशत से अधिक लोगों ने किया मतदान। रक्षा प्रमुख जनरल अनिल चौहान ने कहा है कि अग्निवीर न केवल सैनिक बल्कि प्रेरक, अन्वेषक और देश की संप्रभुता के भी रक्षक हैं। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन आज एक दिवसीय प्रवास पर दुर्ग पहुंचे। और प्रदेश में अगले 24 घंटों के दौरान एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूं अंकित मिश्रा और अब समाचार विस्तार से। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण में कल 60 प्रतिशत से अधिक लोगों ने मतदान किया। इस चरण में छह राज्यों की उनचास लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए मतदान हुआ। इनमें उत्तर प्रदेश की चौदह, महाराष्ट्र की तेरह, पश्चिम बंगाल की सात, ओडिशा और बिहार की पाँच पाँच, झारखंड की तीन तथा जम्मू कश्मीर और लद्दाख की एक एक सीट शामिल हैं। भीषण गर्मी के बावजूद लोगों ने मतदान में उत्साहपूर्वक भागीदारी की। इस चरण में कुल छह सौ पंचानवे उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे। जम्मू कश्मीर के बारामूला में छप्पन दशमलव सात तीन प्रतिशत मतदान हुआ, जो पिछले 35 वर्षों में सर्वाधिक है। बिहार में चौवन दशमलव आठ पाँच प्रतिशत और झारखंड में तिरसठ दशमलव शून्य सात प्रतिशत मतदान हुआ। लद्दाख में उनहत्तर दशमलव छः दो प्रतिशत, महाराष्ट्र में चौवन दशमलव नौ दो नौ प्रतिशत, ओडिशा में सड़सठ दशमलव पाँच नौ प्रतिशत, उत्तर प्रदेश में संतावन दशमलव सात नौ प्रतिशत और पश्चिम बंगाल में चौहत्तर दशमलव छः पाँच प्रतिशत मतदान हुआ है। पांचवें चरण का मतदान संपन्न होने के साथ ही अब तक 25 राज्यों में 428 लोकसभा सीट के लिए मतदान पूरा हो गया है। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, आंध्र प्रदेश और ओडिशा की तिरसठ विधानसभा सीट के लिए भी मतदान संपन्न हो गया है। ईरान के राष्ट्रपति डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी के निधन पर आज देश में एक दिन का राष्ट्रीय शोक घोषित किया गया है। आज राष्ट्रीय ध्वज आधा झुका रहेगा। राजकीय शोक की अवधि में राज्य स्थित समस्त शासकीय भवनों और जहां पर नियमित रूप से राष्ट्रीय ध्वज फहराए जाते हैं, वहां पर राष्ट्रीय ध्वज आधे झुके रहेंगे तथा शासकीय स्तर पर कोई मनोरंजन तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित नहीं किए जाएंगे। हेलीकॉप्टर दुर्घटना में रईसी के साथ ईरान के प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री हुसैन आमिर अब्दुल्लाहियन की भी मौत हो गई थी।
रक्षा प्रमुख सीडीएस जनरल अनिल चौहान ने कहा है कि अग्निवीर न केवल सैनिक बल्कि प्रेरक, अन्वेषक और देश की संप्रभुता के भी रक्षक हैं। उन्होंने कल महाराष्ट्र रेजिमेंटल सेंटर और एयरमैन ट्रेनिंग स्कूल बेलगावी में प्रशिक्षण ले रहे अग्निवीरों के साथ बातचीत के दौरान यह बात कही। सैन्य सेवा के श्रेष्ठ उद्देश्य और सैन्य ढांचे के अंतर्गत इसकी महत्वपूर्ण भूमिका को रेखांकित करते हुए रक्षा प्रमुख ने मराठा रेजिमेंटल सेंटर में सशस्त्र बलों में शामिल होने के लिए अग्निवीरों की सराहना की। उन्होंने कहा कि यह राष्ट्र के प्रति उनके असाधारण कर्तव्य का प्रमाण है। जनरल अनिल चौहान ने आश्वासन दिया कि विभिन्न कठिनाइयों के बावजूद अग्निवीरों को सैन्य सेवा बेहद हितकारी लगेगी और उनका हर कदम उनके व्यक्तित्व का विकास करेगा। साथ ही उन्हें राष्ट्र सेवा में गर्व की भी अनुमति होगी। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन आज अपने छत्तीसगढ़ प्रवास के दौरान दुर्ग में आचार्य महाश्रमण के विद्वान शिष्य मणि सुधाकर के दर्शन और सत्संग लाभ कार्यक्रम में शामिल हुए। इस मौके पर आचार्य सुधाकर जी महाराज ने डॉक्टर मुरुगन को आशीर्वाद प्रदान किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए डॉक्टर मुरुगन ने कहा कि कई बड़ी बड़ी सभ्यताएँ खत्म हो गई हैं, लेकिन भारत ने अपना रास्ता शांति का खोज लिया है। दुनिया में सबसे पुरानी और जीवित सभ्यता एकमात्र भारत है। समाज के सदस्य राजेश जैन ने दूरदर्शन समाचार को बताया कि ऋषि मुनि के आशीर्वाद के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री पहुँचे और उन्होंने समाज हित के लिए चर्चा भी की।
सुधाकर मुनि से मिलने के लिए एवं उनका आशीर्वाद लेने के लिए केंद्रीय मंत्री के एल मुरुगन जी यहाँ पधारे थे और महाराज साहब से दो घंटे तक समाज के हित के लिए और सर्व समाज के लिए चिंता का सब चीज़ों का कष्ट का निवारण के लिए समाज कैसे आगे बढ़े उसके लिए माननीय मंत्री जी ने काफ़ी चर्चा करी है, जिससे समाज के निम्न और अच्छे बीच के वर्ग के लोगों का उत्थान हो, उसके लिए वो काफ़ी चिंतित होकर महाराज साहब से हर विषय पे चर्चा की है।
कार्यक्रम में जैन श्वेतांबर तेरापंथी सभा रायपुर के सदस्यों द्वारा केंद्रीय राज्य मंत्री को सम्मानित भी किया गया। खबरों का सिलसिला आगे भी जारी रहेगा। अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
हो गया इंतजाम।
किसका?
गुड्डी की फीस का।
दिखा। बीस हजार का लोन तुरंत? पता है कौन दे रहा है? ब्याज कितना है? लोन विनियमित संस्थानों से ही लें और कर्ज उतना जितनी जरूरत, वो भी जांच कर। हो गया इंतजाम। पगार एडवांस में भेजिए।
आरबीआई कहता है।
सही वित्तीय बर्ताव करे आपका बचाव।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। भिलाई में इन दिनों डाक टिकटों की प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है, जहां 30 से अधिक देशों की डाक टिकटें प्रदर्शित की गई हैं। भिलाई इस्पात संयंत्र के जनसंपर्क विभाग द्वारा आयोजित इस प्रदर्शनी का शुभारंभ भिलाई इस्पात संयंत्र के मुख्य महाप्रबंधक तपन कुमार ने किया। प्रदर्शनी में स्वर्गीय सुब्रत देव बर्मन तथा चुमकी शाह द्वारा संग्रहित डाक टिकटों को प्रदर्शनी प्रदर्शित किया गया है। डाक टिकट संग्राहक चुमकी साहा ने बताया कि यह स्टैंप संचार का सशक्त माध्यम हुआ करते थे और इसके महत्व से युवा पीढ़ी को अवगत कराने की मकसद से इस प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है।
सारी हर देश का मुझे जो भी मिलता था, जैसे कि मान लीजिए जीव जंतु एनिमल्स के ऊपर, वाइल्ड एनिमल्स, फिर वहाँ का वाई जो वेजिटेशन, फूल पत्ती, फिर वहाँ का जो भी साइंटिफिक माने एक डिस्कवरी, वहाँ के ग्रेट पर्सनालिटीज़, वहाँ का लैंडस्केप, यानी ऐसा कोई भी फील्ड हमने छोड़ा नहीं है। और सबसे बड़ी बात, किसी भी डाक टिकट, चाहे वो छोटा हो, बड़ा हो, रंगीन हो या जो भी हो, हर किसी को उतना समान उसको मैंने इम्पोर्टेंस दिया है और हर एक को मैं बचपन से कलेक्ट कर रही हूँ।
वहीं भिलाई इस्पात संयंत्र के मुख्य महाप्रबंधक तपन कुमार ने प्रदर्शनी की सराहना करते हुए कहा कि इस प्रदर्शनी के माध्यम से लोग भारत सहित विभिन्न देशों के रहन-सहन व संस्कृति आदि से अवगत हो पाएंगे।
यूनिक एग्जीबिशन है और स्टैम्प कलेक्शन, इतना बड़ा स्टैम्प कलेक्शन और इतना वास्ट स्टैम्प कलेक्शन जिसकी एक आपको इंट्रोडक्शन मिलता है the world of politics, history. आज ये एक साइंस है जो कि uh, बहुत पॉपुलर नहीं है, बट इसकी पॉपुलैरिटी आज शायद आज की दुनिया में ये मौजूद भी नहीं है इतना, बट ये पास्ट का एक दर्पण है जो कि हमें अपने कल्चर से, हमारे पास्ट से जोड़ता है।
प्रदर्शनी का समापन कल 22 मई को होगा। वहीं प्रदर्शनी का अवलोकन शाम 5 बजे से लेकर रात 8 बजे तक किया जा सकता है। कबीरधाम जिले में पंडरिया विकासखंड के ग्राम बाहपानी के पास हुई सड़क दुर्घटना में मृत श्रमिकों की अंतिम संस्कार यात्रा में उप मुख्यमंत्री विजय शर्मा और पंडरिया विधायक भावना बोहरा भी शामिल रही। मृतकों का अंतिम संस्कार पंडरिया के ग्राम सेमरहा गांव में ही किया गया। वहीं उप मुख्यमंत्री ने मृतकों के परिवारजनों से मिलकर ढांढस बंधाया और कहा कि प्रदेश सरकार इस दुख की घड़ी में उनके साथ है। उल्लेखनीय है कि सोमवार को पिकअप वाहन के खाई में गिर जाने से तेंदुपत्ता तोड़कर लौट रहे 19 लोगों की मौत हो गई थी।
रामकृष्ण मिशन आश्रम नारायणपुर के फुटबॉल मैदान में आयोजित स्वामी विवेकानंद अंडर 20 राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप के सेमीफाइनल में चार टीमें पहुँची। पहला सेमीफाइनल मैच कर्नाटक और मणिपुर बीच खेला गया, जिसमें कर्नाटक की टीम ने मणिपुर को एक शून्य से हराकर फाइनल में जगह बनाई। मैच में सैखम बोरिस सिंह को player of the match award प्रदान किया गया। वहीं दूसरा सेमीफाइनल मैच दिल्ली और मिजोरम के बीच खेला गया, जिसमें दिल्ली की टीम ने मिजोरम को तीन दो से हराया। इस मैच में player of the match Mizoram के कप्तान लाल थांगकीमा को दिया गया। फाइनल मैच कल 22 मई को कर्नाटक और दिल्ली के बीच खेला जाएगा। मौसम विभाग ने देश के पश्चिमोत्तर हिस्से के मैदानी भागों, उत्तरी मध्य प्रदेश और गुजरात में अगले तीन दिन तक भीषण गर्मी का रेड अलर्ट जारी किया है। विभाग के अनुसार अगले चार दिन में देश के उत्तर पश्चिमी और मध्यवर्ती इलाकों के तापमान में तीन डिग्री तक बढ़ोतरी की संभावना है। कल छत्तीसगढ़ सहित बिहार, महाराष्ट्र, विदर्भ, हिमाचल के मैदानी भागों और उत्तराखंड में अधिकतम तापमान 40 से 42 डिग्री के बीच था। इस बीच दक्षिण पश्चिम मानसून के कारण दक्षिण भारत के कुछ हिस्सों में वर्षा तेज हो गई है। इधर छत्तीसगढ़ में इन दिनों भीषण गर्मी के बीच कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश भी हो रही है। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान सरगुजा और बिलासपुर के कई इलाकों में बारिश की संभावना जताई है। अगले 24 घंटे के दौरान प्रदेश में उत्तर और दक्षिण इलाके में एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ आकाशीय बिजली गिरने और अंधड़ चलने की भी चेतावनी दी गई है। वहीं अगले तीन दिनों में मध्य छत्तीसगढ़ के जिलों में अधिकतम तापमान में एक से दो डिग्री तक वृद्धि भी हो सकती है। बाकी जिलों में अधिकतम तापमान में कोई विशेष परिवर्तन होने की संभावनाएँ नहीं है। अब कुछ खबरें जिलों से। गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले की कलेक्टर लीना कमलेश मंडावी ने कलेक्टोरेट में गौरेला और पेंड्रा विकास खंड के अंतर्गत संचालित निजी स्कूलों के प्राचार्यों तथा प्रधान पाठकों की बैठक ली। उन्होंने अधिकारियों को शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत आर्थिक रूप से कमजोर परिवार के बच्चों को निर्धारित संख्या में प्रवेश देने के लिए निर्देश दिए हैं। कलेक्टर ने संचालकों और प्राचार्यों से तीन दिन के भीतर पिछले पाँच साल में ड्रॉप आउट हुए बच्चों की जानकारी भी उपलब्ध कराने को कहा है। जांजगीर की सिटी कोतवाली पुलिस ने 3600 नशीली टैबलेट के साथ तीन आरोपी को गिरफ्तार किया है। पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली थी कि तीन व्यक्ति नशीली टैबलेट खपाने की फिराक में मोटरसाइकिल से जांजगीर की ओर आ रहे हैं। सूचना के आधार पर पुलिस ने संदेहियों को रोककर जाँच की और आरोपियों के कब्जे से नशीली टैबलेट सहित तीन मोबाइल, एक मोटरसाइकिल और 920 रुपए नगद राशि जब्त की है। पुलिस ने एनडीपीएस एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है।
सिरपुर विशेष क्षेत्र प्राधिकरण के निमंत्रण पर भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण संयुक्त महानिदेशक डॉक्टर प्रवीण कुमार मिश्रा ने सिरपुर क्षेत्र का दौरा किया। इस दौरान सिरपुर साडा की टीम ने क्षेत्र में चल रहे अनुसंधान और दस्तावेजीकरण कार्यों का अवलोकन प्रस्तुत किया। इनमें पुरातात्विक उत्खनन, ऐतिहासिक अनुसंधान, वास्तुशिल्प अध्ययन, सांस्कृतिक सर्वेक्षण, मानव विकास, जैव विविधता मूल्यांकन और सामाजिक आर्थिक मूल्यांकन सहित विभिन्न पहलुओं को शामिल किया गया। जांजगीर चांपा के पामगढ़ क्षेत्र के ग्राम बोरसी में सर्पदंश से मां बेटे की मौत हो गई। घर में सोते वक्त सांप ने मां बेटे को डस लिया था। गंभीर हालत में दोनों को प्राथमिक उपचार के लिए पामगढ़ अस्पताल ले जाया गया। बाद में उन्हें बिलासपुर सिम्स रेफर किया गया, जहां इलाज के दौरान दोनों की मौत हो गई है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण में कल 60 प्रतिशत से अधिक लोगों ने किया मतदान। रक्षा प्रमुख जनरल अनिल चौहान ने कहा कि अग्निवीर न केवल सैनिक बल्कि प्रेरक, अन्वेषक और देश की संप्रभुता के रक्षक भी हैं। केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर एल मुरुगन आज एक दिवसीय प्रवास पर दुर्ग पहुंचे। और प्रदेश में अगले 24 घंटों के दौरान एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।